GST आने से पहले इंडिया में बहुत तरीके के indirect taxes होते थे, जैसे कि central excise duty, state excise duty, lottery betting and gambling tax, entertainment tax, बहुत तरह के सरचार्ज, ऑक्ट्रॉय। और लोग क्या कहते हैं कि GST ने इन सारे taxes को subsumed कर लिया। subsumed कर लिया बोले तो सिंपल वर्ड्स में लोग कहते हैं कि GST आने के बाद में इन सारे taxes की रेलेवेंस है वो खत्म हो गई है, ये सारे taxes अबॉलिश हो गए हैं। जबकि फैक्ट ये है कि GST आने के बाद में भी ये जो सारे taxes है, जैसे कि central excise duty, state excise duty, entertainment tax, ये आज भी एग्जिस्ट करते हैं, पर हाँ इनका जो स्कोप है वो रेस्ट्रिक्ट हो गया है। तो आज के video में हम लोग बात करेंगे ऐसे ही कुछ प्रोडक्ट्स की जिन पे GST आने के बाद में भी ये सारे जो पुराने indirect taxes है वो लेवी होते हैं। तो without any delay let's get GSTfied। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं alcoholic liquor for human consumption की। Alcoholic liquor for human consumption GST से पहले क्या स्टेटस था ये देखते हैं। GST से पहले जब भी alcoholic liquor for human consumption है मैन्युफैक्चर होता था, मतलब जब वो फैक्ट्री में बनता था तब उसके ऊपर स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगती थी, और जब alcoholic liquor for human consumption है वो सेल होता था तो उस पर वैट लगता था और CST लगता था। ठीक है, तो बिफोर GST status क्या था? मैन्युफैक्चर होगा तो स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगेगी, सेल होगा तो क्या लगेगा? वैट या फिर CST लगेगा। ठीक है, GST आने के बाद में इसके स्टेटस में कोई चेंज नहीं हुआ है, मतलब alcoholic liquor for human consumption पे आज भी जब वो मैन्युफैक्चर होता है तो उसके ऊपर स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगती है, और जब वो सेल होता है तो उसके ऊपर वैट या CST लगता है। ठीक है, तो GST आने के बाद में इस पे कोई भी चेंज नहीं हुआ है। ठीक है, okay. Second category of products है 5 स्पेशल प्रोडक्ट्स जो पेट्रोलियम बेस्ड प्रोडक्ट्स है, जिसमें आते हैं crude petroleum, petrol, diesel, aviation turbine fuel यानी कि ATF और natural gas. ये 5 ऐसे स्पेशल प्रोडक्ट्स है जिन पर GST आने से पहले क्या सीन था, जब ये मैन्युफैक्चर होते थे तो क्या लगता था, इस पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगती थी, और जब ये सेल होते थे तो इन पे क्या लगता था, वैट या CST लगता था। ठीक है, अब GST आने के बाद में इनका क्या स्टेटस है, ये जो 5 स्पेशल प्रोडक्ट्स है इन पे गवर्नमेंट ने एज ऑफ now GST को डेफर करके रखा है। मतलब एक बार GST थोड़ा सा सेटल हो जाएगा तो GST काउंसिल रिकमेंड करेगी गवर्नमेंट को कि अब इन 5 स्पेशल प्रोडक्ट्स को GST में लाया जाए। तो जिस दिन GST काउंसिल ऐसी रिकमेंडेशन देगी उस दिन और उस दिन के बाद में गवर्नमेंट नेसेसरी एक्शन लेगी और फिर इन प्रोडक्ट्स पे GST लगेगा। एज ऑफ now क्या सीन है, कोई चेंज नहीं हुआ है। बिफोर GST जो स्टेटस था आज भी वही स्टेटस है, यानी कि यहाँ पर भी नो चेंज। ठीक है, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स की। टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स है, बिफोर GST क्या स्टेटस था, जब ये मैन्युफैक्चर होते थे इन पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगती थी, सेल होते थे तब इनके ऊपर वैट या CST लगता था। यानी कि इनका स्टेटस क्या था, ये ऊपर वाला जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का था सेम वही, मैन्युफैक्चर होने पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, सेल होने पर वैट या CST। ठीक है, अभी ये बड़ा इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है, इस पे GST आने के बाद में एक बहुत ही यूनिक सिचुएशन क्रिएट हुई है। यूनिक सिचुएशन कैसे कि GST आने के बाद में, यानी कि एज ऑफ now जब टोबैको या टोबैको प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर होते हैं तब तो इन पे आज भी सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगती है, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग स्टेज पे कोई चेंज नहीं हुआ है। पहले भी इस पे जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है वो लगती थी, आज भी सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी ही लगती है। बट जब टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स है वो सेल होते हैं उस पर चेंज हुआ है। उस पर अब क्या होता है, पहले वैट और CST लगता था, अब क्या होता है, उस पर GST लगता है। तो जब ये सेल होते हैं तब क्या होता है, इस पे GST लगता है। Now this is very unique thing. ये इकलौता ऐसा प्रोडक्ट है जिसपे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी और GST दोनों एक साथ लेवी होते हैं। ठीक है ना, तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको हमेशा ध्यान में रखना। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग opium, Indian hemp and other narcotic drugs and narcotics. ये जो अफीम, गांजा वगैरह जो प्रोडक्ट्स होते हैं, नार्कोटिक्स जो होते हैं, GST आने से पहले इन पर सारे तरह के टैक्सेस लेवी करने का जो एक्सक्लूसिव पावर था वो स्टेट के पास में था। तो ये जो प्रोडक्ट्स है जब ये मैन्युफैक्चर होते थे, GST आने से पहले की बात कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर होते थे तो इस पे स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगती थी, सेल होते थे तो इन पे क्या लगता था, वैट या फिर CST लगता था। ठीक है, बट GST आने के बाद में इन पे भी एक यूनिक सिचुएशन क्रिएट हुई है। अभी जब ये मैन्युफैक्चर होते हैं तो आज भी इन पर स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगती है। मैन्युफैक्चर होते हैं तो क्या होता है, आज भी इन पर स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगती है, और जब ये सेल होते हैं तो इन पे क्या लगता है, इन पे GST लगता है। तो यहाँ पर भी एक यूनिक सिचुएशन क्रिएट हो रही है। तो सेंट्रल एक्साइज और GST का कॉम्बिनेशन कहाँ बन रहा है, ये टोबैको एंड टोबैको प्रोडक्ट्स पे बन रहा है। स्टेट एक्साइज ड्यूटी और GST का कॉम्बिनेशन कहाँ बन रहा है, ये ओपियम, इंडियन हेम्प और अदर नारकोटिक ड्रग्स पर बन रहा है। ठीक है, तो ये यूनिक सिचुएशन है, इसको ध्यान में रखना। ओके, लास्ट हम लोग बात करते हैं Entertainment Tax की। Entertainment Tax है, GST आने से पहले क्या सिचुएशन थी? दो तरह की सिचुएशंस क्रिएट होती थी। कुछ स्टेट्स थे वहां पर Entertainment Tax है वो कौन लेवी करता था, वहां पे स्टेट गवर्नमेंट है वो खुद से लेवी करती थी। और कुछ स्टेट्स में क्या सीन था कि Entertainment Tax है वो लेवी करने का जो पावर है वो लोकल बॉडीज को दिया हुआ था। ठीक है, तो बिफोर GST की हम बात करते हैं, कुछ स्टेट में तो क्या होती थी, स्टेट गवर्नमेंट खुद से लेवी करती थी, कुछ स्टेट्स में वो क्या होता था, लोकल बॉडीज जो होती है यानी कि लोकल अथॉरिटीज जो होती है वो ये जो Entertainment Tax है वो लेवी करती थी। ठीक है, GST आने के बाद में अगेन एक यूनिक सिचुएशन क्रिएट हुई है। वो सिचुएशन क्या है कि ऐसे स्टेट्स जहां पर GST से पहले Entertainment Tax है वो स्टेट गवर्नमेंट लेवी करती थी, वो तो क्या हो गया, GST में subsumed हो गया। ध्यान रखना, क्या बोला मैंने, ऐसे स्टेट्स जो खुद से Entertainment Tax लेवी करते थे बिफोर GST, उन स्टेट्स पर तो आज क्या हो गया है, GST लग गया है। बट ऐसे स्टेट्स जो खुद से Entertainment Tax लेवी नहीं करते थे, कौन लेवी करता था, लोकल बॉडीज लेवी करती थी, वो वाले स्टेट्स में ये जो Entertainment Tax था वो subsumed नहीं हुआ है। वहां पर आज भी लोकल बॉडीज है वही Entertainment Tax लेवी करती है। मतलब क्या हुआ, सिंपल वर्ड्स में बोलो तो Entertainment Tax GST आने के बाद में भी अलाइव है। किन स्टेट्स में, ऐसे स्टेट्स में जहां पर बिफोर GST लोकल बॉडीज है वो Entertainment Tax है वो लेवी करती थी। ठीक है, समझ आया? ओके, तो अगर ये आपको कंपैरिजन अच्छा लगा, वीडियो हेल्पफुल लगा, तो make sure to hit that like button, share करना and do subscribe this channel for more such videos. This is CA Preeti Parihar signing off for now. Goodbye.